मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट करें।
Hi everyone, welcome to my channel. आज हम NRE के बारे में बताएंगे। मेरा कई व्यूअर पूछ रहे थे NRE के बारे में बताइए, तो मैं आज सोचा carding और कुंबर का जो NRE है, neps रिमूवल Efficiency, वो कैसे निकालते हैं और वो जो NRE है उसका कैसे मतलब इम्प्रूवमेंट होगा NRE machine में, क्या क्या स्टेप लेंगे तो उसका अच्छा होगा, उसके लिए भी बताएंगे। सबसे पहले देखिए NRE neps removal Efficiency, ये जनरली अपना carding और कोम्बर में दे उसका निकाला जाता है। वो वही निकाला जाता है जहाँ पे neps रिमूवल होता है। कभी कोई पूछता नहीं कि ब्लोर में कितना NRE है, ड्राइंग में कितना NRE, कोई नहीं पूछता। carding और कोम्बर इम्पोर्टेंट है, वहीं पे अपना neps रिमूवल का जो होता है बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, इसलिए वहीं पे उसका होता है। तो सबसे पहले देखिए NRE का फार्मूला क्या है। फीड neps मतलब फीड मटेरियल में जो neps है minus delivery material neps divide by feed material neps into hundred, वो हो गया NRE in percentage. ये होता है फार्मूला, चाहे carding के लिए हो या कुंबर के लिए है। तो ये फार्मूला आप नोट कर लीजिए, मैं फिर मिटा देता हूँ इसको। उसके बाद देखिए carding में कैसे होता है NRE, उसका भी बता देता हूँ। carding में समझ लो कार्ड फीड जो होता है मटेरियल carding मशीन का सबसे फीड रोल के पास जो बैट रहता है वो फीड का neps समझ लो 240 हुआ, एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं। और कार्ड स्लाइवर के अंदर 90 neps है, ठीक है। तो उसका NRE कैसे निकलेगा, 240 माइनस 90 डिवाइड बाई 240 इंटू 100, ये आप गुणा भाग करके देख लीजिए, साढ़े बासठ परसेंट हुआ। तो ऐसे ही कोम्बर में कैसे होगा, जो यूनिलैप का जो लैप है उसका neps समझ लो 120 है, कोम्बर स्लाइवर का जो उसका अंदर neps समझ लो 28 है, तो NRE कितना आएगा, 120 माइनस 28 डिवाइड बाई 120 इंटू 100, मतलब 76.6। वो NRE का आपको स्टैंडर्ड आपको बताता हूँ। carding का जो होता है स्टैंडर्ड, carding का आपकी, पैंसठ से पचहत्तर परसेंट तक रहता है नॉर्मली। और बिल्कुल न्यू माउंटिंग होगा ना, new mounting card, new mounting वाला अगर होगा तो उसमें आपको 80% तक आ जाएगा, ठीक है। और ऐसे ही कोम्बर का, कोम्बर का आपके देखो, कोम्बर का जो है सत्तर से अस्सी परसेंट तक आ जाएगा NRE. तो ये मतलब NRE का जो मतलब परसेंटेज है वही पैंसठ से सत्तर पचहत्तर आता है। और एक चीज़ आपको और बता दूँ, इसकी Objectives क्या है देखो, helps to find out performance of carding या कोम्बर मशीन। समझ लो आपकी हर कार्ड का आप neps चेकिंग किया ऑफिस में किया, तो ऑफिस में जब करोगे उसका फीड मटेरियल भी लोगे, स्लाइवर भी लोगे, उसमें कितना दोनों में neps है इसको देखना पड़ता है। तो उसमें ऐसे ही कैलकुलेशन करके NRE निकालोगे, जैसे हर कार्ड का लोगे। अब देखना हर एक कार्ड का एक जैसा नहीं आएगा, कोई पैंसठ आएगा, कोई बासठ आएगा, कोई सत्तर आएगा, पचहत्तर, कार्ड का परफॉर्मेंस के हिसाब से है। कार्ड परफॉर्मेंस कैसे मालूम पड़ेगा? समझ लो आपके पास बीस कार्ड है और एग्जाम्पल आपकी पंद्रह नंबर कार्ड हमेशा NRE कम आता है, तो आप ये मान के चलो एक कार्ड में कुछ मेंटेनेंस मांग रहा है, इसका हमेशा NRE कम क्यों आता है? तो उसमें वायर पॉइंट कब लगा था, उसका ड्यू हो गया क्या, अगर ड्यू नहीं हुआ उसमें डैमेज है क्या, तो आप ये चीज़ आपको ट्रेस आउट करके आपको निकल जाएगा। और कोम्बर के केस में जो हाफ लैप होता है या यूनिलैप भी बोलते हैं, जो यूनिकॉम बोलते हैं, तो वो अगर डैमेज होता है तब NRE कम आएगा। टॉप कोन कोम का दांती खराब होगा तो neps रिमूवल नहीं होगा तभी खराब आएगा। तो वो सब चीज़ का जो सब पर्टिकुलर कोम्बर है, पर्टिकुलर कार्ड, आप इसको ट्रेस आउट कर सकते हो NRE से। इसीलिए NRE का आप देखना हर मिल में जो क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट NRE का एक रजिस्टर रहता है, या आजकल कंप्यूटर में डाल कर रखते हैं, उसमें आप छः महीने का, साल का कोई कार्ड का रेगुलर वॉच करोगे तो ये कार्ड में ख़राब आ रहा है या इसमें अच्छा आ रहा है, या माउंटिंग हुआ उसके बाद ये इम्प्रूव हो गया, ये सारी चीज़ रिकॉर्ड में रहता है। देखो, to decide wear life of cards combers, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। समझ लो carding मशीन में आपको हज़ार टन का कैपेसिटी है आपकी, ए, मतलब मटेरियल प्रोसेस होने तक वही वायर चलेगा। एग्जाम्पल हज़ार टन का आ, मतलब कार्ड क्लोथिंग वाला जो पार्टी है, आईसीसी हो, एलसीसी हो या ग्राफ हो, उसने दिया, तो समझ लो आपकी हज़ार टन की आसपास हो गया, मतलब हज़ार पचास किलो हो गया, हज़ार पचास टन हो गया, तो पचास टन ज़्यादा चला लिया, तब आप इसकी NRE चेक करना। अगर NRE लेवल ख़राब नहीं हुआ, मतलब समझ लो आपकी बासठ पैंसठ परसेंट आता है, तो कोई ज़रूरत नहीं कि पार्टी लिख के दिया हज़ार टन में चेंज कर देना, नहीं करना, इसको और पाँच महीना छः महीना चला सकते हो। तो इसमें कार्ड वेयर का लाइफ या कुंबर का जो हाफ कोम का जो लाइफ वगैरह इसी से आप बढ़ा सकते हो, ये इतना इम्पोर्टेंट चीज़ है। उसके बाद देखो If overall NRE of all cards high then setting to be changed. समझ लो एक आप, आपको पता है बीस कार्ड का लाइन है, समझ लो सारे कार्ड का neps ज़्यादा आ रहा है, मतलब NRE कम आ रहा है, तो इसका मतलब आपके कार्ड पे कोई बेसिक फॉल्ट है। मतलब जो फॉल्ट है, जैसे आपकी फाइबर के हिसाब से फ्लैट गेज सिलेंडर गेज नहीं हुआ, या फाइबर के हिसाब से फ्लैट स्पीड चेक नहीं हुआ, मतलब फाइबर ख़राब है फ्लैट स्पीड कम रखो तो neps पास हो रहा है, तो ऐसे बेसिक सेटिंग जो होता है carding का वो ख़राब है मालूम पड़ेगा अगर ओवरऑल neps ख़राब आया तो। ऐसे ही ओवरऑल neps समझ लो कोमर में ख़राब आया तो हो सकता है फाइबर के हिसाब से आप नाइल परसेंटेज सेट नहीं किया, हो सकता है फाइबर के हिसाब से टॉप कोम का पेनिट्रेशन बढ़ाए नहीं, तो वो सब चीज़ आपको डिसाइड करनी पड़ेगी। ओवरऑल अगर ख़राब है तो मशीन का सेटिंग वगैरह करना पड़ेगा। We have to change nylon percentage या टॉप कोम पेनिट्रेशन। समझ लो एक कोमर में NRE आपकी पचास परसेंट आ रहा है, तो आपको क्या, आप क्या करो सोलह परसेंट नाइल निकालो, तो उस केस में क्या करोगे सोलह परसेंट की जगह थोड़ा बढ़ा दोगे, अठारह परसेंट कर दोगे या बीस परसेंट कर दोगे। उसके बाद फिर अगर टॉप कोम पेनिट्रेशन जो मतलब टॉप कोम को दबाते हैं नीचे, कोई कोई माइनस में रहता है, कोई प्लस पॉइंट पॉइंट फाइव में रहता है, कोई वन एम एम भी रहता है, तो समझ लो NRE कम आया टॉप कम पेनिट्रेशन आप बढ़ा सकते हो और ज़्यादा neps रिमूव हो जाएगा। अपना मकसद है neps ज़्यादा रिमूव होगा तो बढ़िया रहेगा। और आपको एक चीज़ बता दूं, जैसे carding स्लाइवर है, carding स्लाइवर मटेरियल के ऊपर कहीं कहीं चालीस पैंतालीस नेप से आपकी डेढ़ सौ तक neps भी आएगा carding स्लाइवर में। वो कोम्बर में आपकी बीस neps से लेके साठ सत्तर तक भी आ जाएगा। तो वो डिपेंड करता है आप कौन सा फाइबर लिया, कैसा फाइबर लिया, तो उस हिसाब से होगा। लेकिन NRE जो परसेंटेज होता है वो परसेंटेज डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। उसके बाद देखो बैड परफॉर्मेंस कार्ड और कोम्बर मस्ट स्टॉप इमीडिएटली। उसमें क्या होता है, समझ लो किसी कार्ड में NRE बहुत ख़राब आया, मैंने ये भी देखा हुआ कहीं कहीं बहुत पुराना मिल है, पंद्रह साल बीस साल हो गया, वो ही चेंज नहीं हुआ। तो मतलब वैसे कार्ड में क्या होता है, आप यकीन नहीं करोगे NRE जो मैं पैंसठ सत्तर अस्सी तक बता रहा हूँ ना, वहाँ माइनस में आता है। माइनस में आता है मतलब क्या, मतलब समझते हो, माइनस ट्वेंटी परसेंट, माइनस दस परसेंट ऐसे NRE आता है। माइनस का मतलब क्या हुआ, फीड में जो neps है उससे ज़्यादा आता है डिलीवरी में, तो माइनस हो गया ना। जैसे 240 neps समझ लो आपकी फीड में है, अगर आपकी स्लाइवर में आ गया 280 तो NRE क्या हो गया, माइनस में हो गया, मतलब कम होने की जगह बढ़ गया neps. तो ये भी मैंने देखा हुआ, क्योंकि हमने प्रैक्टिकली ये सब चीज़ देखे हुए, इसलिए आपको समझा रहे हैं कि स्टैंडर्ड तो स्टैंडर्ड होता है, लेकिन ये भी मैंने कार्ड देखा हुआ, वो सब कार्ड तो मैं बोला हूँ पचास परसेंट से नीचे वाला जो NRE कार्ड वो तो बंद कर देना चाहिए, इमीडिएट इसकी स्टेप लेना चाहिए। एस का ये हक बनता है, खराब क्वालिटी बनता है तो बंद कर देना। We may reduce delivery speed of carding और N P M of comber, nips per minute जो होता है कुम्बर का, या डिलीवरी स्पीड carding का। समझ लो आपकी एक कोई मटेरियल चालू हुआ, आपने carding में 120 एन पी एम में पूरा लाइन चालू किया, फॉर एग्जांपल उस सारे कार्ड में neps ज़्यादा आ रहा है, मतलब NRE आपकी पचपन परसेंट आ रहा है, तो आपको तो कम से कम पैंसठ परसेंट चाहिए। तो आप समझ लो ये शाम के टाइम में आपको चालू करना है, प्रोडक्शन तो लेनी है, तो उस केस में क्या करते हैं हम टेम्परली 120 एम पी एम में चालू किया ना, इसको 90 M P M, hundred M P M कर देंगे, ताकि वो रात भर ख़राब माल निकाल कर दे, वो सुबह इसको फिर अटेंड करना पड़ेगा। आपको जो स्पीड चलानी है वहाँ तक चलाने के लिए क्या क्या स्टेप लेना, कैसे कैसे करना, इसको अटेंड करना पड़ेगा। ऐसे ही निप्स पर मिनट कोमर का भी कभी कभी हमको कम करना पड़ता है N P M. Cylinder to flat speed gauge also important. समझ लो आपकी सिलेंडर टू फ्लैट स्पीड जो जो सिलेंडर टू फ्लैट गेज जो होता है, वो cylinder to flat gauge, cylinder to flat gauge and flat speed. देखो सिलेंडर टू फ्लैट गेज जितना नैरो रखोगे उतना neps रिमूव होगा, जितना वाइड रखोगे उतना शर्ट फाइबर पास होगा, neps पास होगा। वैसे फ्लैट स्पीड, फ्लैट स्पीड जितना बढ़ा के रखोगे उतना आपकी neps कम आएगा। तो वो तो रिकवरी का ऊपर भी डिपेंड करता है, अगर फ्लैट स्पीड ज़्यादा बढ़ा दोगे वेस्ट ज़्यादा बढ़ जाएगा। वो सब क्वालिटी को देखते हुए उसका स्पीड वगैरह आप कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद देखिए डिफेक्टिव कार्ड्स में पैच माउंटिंग और फुल माउंटिंग। हमारा कोई कार्ड आप बिल्कुल डिफेक्टिव है, बिल्कुल चलने लायक नहीं है, neps ज़्यादा आ रहा है, तो उस केस में आप क्या करोगे, कार्ड का कहीं डैमेज है, समझ लो कभी-कभी थोड़ा सा एरिया डैमेज है तो इसको पैच माउंटिंग में खुल सकते हो। अगर ज़्यादा डैमेज हो तो फुल माउंटिंग कर देना, वो रिस्क नहीं लेना। यूनिकॉम या टॉप कॉम में भी increased. देखो यूनिकॉम और टॉप कॉम इसका सेटिंग भी आप मतलब माउंटिंग भी कर सकते हो। टॉप कॉम तो आता है सेट, यूनिकॉम टॉप कॉम सेटिंग में भी चेंज, ठीक है, कॉम सेटिंग में चेंज, ठीक है। ये नयल कम जो neps कम करने का सब तरीका अपनाना पड़ेगा। If required blowroom carding waste percentage में भी इंक्रीज। ब्लोरूम carding का जो वेस्ट होता है, समझ लो वेस्ट आपने कम निकाला और ट्रास वगैरह ज़्यादा है, शर्ट फाइबर ज़्यादा है, उस केस में आपकी नेप्सी का लेवल बैठेगा नहीं, तो उस केस में ब्लोरूम carding का वेस्ट भी कभी कभी बढ़ाना पड़ता है। If required grinding में भी डन ऑन carding मशीन। समझ लो carding मशीन आपकी पुराना हो गया, तीन साल हो गया, ढाई साल हो गया, उसमें जो वायर का जो पॉइंट होता है, जो शार्प शार्प रहता है, वो शार्पनिंग का ख़त्म हो गया, तो शार्पनिंग करने के लिए आपको कभी कभी ग्राइंडिंग करना पड़ेगा। सिलेंडर, डफर, फ्लैट ये सब ग्राइंडिंग करोगे। कभी कभी लिकरिन का ड्यू हो गया वायर का, लिकरिन का वायर 180 टन में चेंज करते हैं, 180 टन का निकल गया तो लिकरिन का वायर भी चेंज कर लो, तो उस केस में भी neps कम हो जाता है। We may final roughing of cards और gram per metre of lap former. हम कभी कभी क्या करते हैं, समझ लो एग्जाम्पल बताता हूँ, आपके 40 काउंट बन रहा है, आप carding में पॉइंट वन थ्री जीरो रखा, आपकी neps लेवल बराबर नहीं आ रहा है, NRE बहुत ख़राब आ रहा है, मतलब कम परसेंटेज आ रहा है, तो उस केस में जब आपने 40 काउंट में 130 रफिंग रखा, पॉइंट वन थ्री जीरो रखा, मैं इसको रिकमेंड करूँगा पॉइंट वन थ्री जीरो की जगह वन फाइव जीरो कर दो रफिंग, मतलब फाइन साइड ले लो, और इसको कंपनसेट करने के लिए स्पीड बढ़ा दो, थोड़ा डिलीवरी स्पीड बढ़ा दो, मतलब neps लेवल आपके आराम आराम से अटेंड हो जाएगा, कोई ज़्यादा ख़राब नहीं होगा, लेवल में आ जाएगा। ऐसे ही कोम्बर के केस में ग्राम पेटर ग्राम पर मीटर ऑफ लैब फार्मर, लैब फार्मर का जो ग्राम पर मीटर होता है स्टैंडर्ड के हिसाब से होता है, तो उसको आप थोड़ा चार पाँच ग्राम कम भी कर दोगे तो neps वाला रिमूव बराबर हो जाएगा। We may change feed per nip in comber, comber में फीड पर निप भी आप अगर जितना कम करते रहोगे उतना neps आपकी कम आएगा। तो आप ध्यान रखो, अपना अल्टीमेट एम क्या है, NRE बढ़ा के रखना और नेप से कम से कम रहे, दोनों चीज़ अगर रहेगा तब जाकर आपकी क्वालिटी मेंटेन होगा। और NRE का जो टॉपिक है मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। Thank you.